आप सभी को पता होगा कि हमारे सभी सेंटरों की भर्ती हो रही है और फिलहाल दो तीन सेंटरों की भर्ती चल रही है। अब यहाँ पर जो भाई NA की भर्ती देखना चाहते हैं उनको बता दूं भाई, देखो आपके पास फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो और इंग्लिश होना सब्जेक्ट ज़रूरी है। अब यहाँ पर देखो काफ़ी भाई ऐसे हैं वो पूछते हैं कि भाई मेरे पास एडिशनल है, यानी कि मैंने मैथ भी लिया हुआ है और मेरे पास बायो भी है और मेरे मैथ में यानी कि बता दूं कि 40 नंबर से कम है, तो क्या मैं NA की भर्ती में भाग ले सकता हूँ, क्या मैं उसके लिए एलिजिबल हूँ? तो NA की भर्ती के लिए हमें क्या होता है कि हमारे पास बायो होनी ज़रूरी है, ठीक है। अगर हम क्लर्क की भर्ती देखते हैं तो आप सभी को पता होगा कि हमें मैथ, जो मैथ सब्जेक्ट है वो होना चाहिए, ठीक है। तो इसी हिसाब से NA की भर्ती के लिए बायो सब्जेक्ट होनी ज़रूरी है। अब उसमें क्या है कि फिजिक्स, केमिस्ट्री, ठीक है, physics, chemistry, bio and English subject ये ज़रूरी है। और इन सभी सब्जेक्ट में यानी कि आपके, आपको बता दूं 40-40 नंबर हर किसी सब्जेक्ट में होने चाहिए। और टोटल मिलाकर जो आपके पांच सब्जेक्ट बनते हैं ट्वेल्थ में यानी कि बारहवीं में, तो उनमें दोस्तों 50% नंबर होने चाहिए। तो अब ऐसा हो रहा है कि भाई क्या है कि काफ़ी बच्चे AMC सेंटर में रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं। अब रजिस्ट्रेशन के दौरान भाई उनको काफ़ी परेशानी झेलने को मिल रही है कि आ, मैं बता दूं कि दोस्तों काफ़ी इतने मैसेज आ चुके हैं कि भैया मैंने रजिस्ट्रेशन अभी तक किया, मेरे पास कोई reply नहीं आया, और ये reply आया जो आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। तो अभी कब तक हमें पता चलेगा कि 1 से 5 नंबर के बीच में भर्ती और हमें कौन से दिन जाना है? तो भाई देखो मैं आपसे सभी भाइयों से एक ही जवाब देता हूँ, भाई अभी थोड़ा सा पेशेंस रखें, वेट करें, बाकी जो भी जानकारी हम आपको बताएंगे और सेंटर वाले आपके पास मैसेज के द्वारा, मेल के द्वारा आपको बता देंगे कि आपको उस दिन आना है NA की भर्ती के लिए, यानी कि इतने आपको एक टोकन नंबर देंगे, यानी कि आपके पास जो व्हाट्सअप यानी कि आपके पास टेक्स्ट मैसेज आएगा या आपके पास मेल के माध्यम से कि आपका टोकन नंबर ये है और आपको इस दिन भर्ती के लिए और इस टाइम आपको रिपोर्टिंग करनी है, ठीक है। डॉक्यूमेंट आप सभी लेके जाना। तो अभी क्या है कि अभी सेंटर वाले आपको भेज रहे हैं कि अभी आपका जो प्रोसेस है एक प्रकार से यानी कि चल ही रहा है, यानी कि वो आपको दोबारा एक प्रकार से आपको मेल करेंगे या कोई भी एक नोटिफिकेशन निकालेंगे कि भाई जिन जिन के पास ऐसा मेल आया है वो उस दिन आना। तो अभी सेंटर से ऐसी कोई भी इन्फॉर्मेशन निकली नहीं है। बाकी इससे पहले जो भर्ती हुई थी उसमें बताया गया था बच्चों के पास यानी कि कॉल लेटर आया था, यानी कि आपको बता दूं टोकन के माध्यम से बच्चों को बुलाया गया था, उनके नंबर पर मैसेज आया था कि आपका टोकन नंबर ये, इसका स्क्रीनशॉट लेके आप सेंटर में जब आओगे तो उस समय गेट पे आपको ये दिखाना और तब आपकी एंट्री होगी, ठीक है। यानी कि आप उसे पीडीएफ फाइल में या आप उसकी फ़ोटो कॉपी लेके इस हिसाब से। तो अभी भाई देखो अभी वेट करें, बाकी सेंटर से आपको ज़रूर कोई ना कोई reply ज़रूर आएगा। और जब आप भाई NA की भर्ती देखना चाहते हो तो देखो ये तीन यानी कि फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायो, इंग्लिश सब्जेक्ट होने चाहिए। और जो मैंने आपसे बताया कि भाई अगर आपके इस बार अगर एक नंबर भी सब्जेक्ट में कम है तो भाई देखो रिस्क है, आप सेंटर में जाते हो तो निन्यानवे परसेंट तो भाई वो आपको निकालेंगे निकालेंगे, क्योंकि आपका एक नंबर कम है। और क्योंकि अब ज़्यादातर भाई किसी ना किसी कारण से बच्चों के कमियां निकलती हैं तो उनको बाहर निकाल रहे हैं, क्योंकि भाई पीछे से आदेश होंगे कि बच्चे के डॉक्यूमेंट में, हाइट में, चेस्ट में, वेट में कोई भी कमी हो तो आप उन्हें सीधा रिजेक्ट करें, क्योंकि इस बार हमें भीड़ ज़्यादा नहीं लेनी है इस हिसाब से, ठीक है। तो आप ऐसी कोई भी कमी ना छोड़ें जिससे आप सेंटर से जो भर्ती के दौरान बाहर हो जाएं, ठीक है। बाकी देखो रही आपका एक नंबर या दो नंबर कम है तो भाई देखो आपके लक की बात है, आप ज़रूर सेंटर में ज़रूर जाना। हो सके तो आपको जो स्टाफ है army का जो हमारी भर्ती करा रहा है वो आपको अंदर ले ले, और हो सकता है वो आपको बाहर कर दे। अब ये भाई आपके लक के ऊपर बात है कि आपको वो अंदर लेता बाहर या बाहर कर देता, क्योंकि भाई देखो जिस समय हमने भर्ती देखी थी तो हमारे काफ़ी भाई ऐसे थे जो आज लगे हुए हैं, उनके एक एक दो दो नंबर कम थे, ठीक है, सब्जेक्ट में। तो क्या हुआ था कि भाई उन भाइयों को जब स्टाफ की भर्ती चल रही थी तो वो स्टाफ इतना अच्छा था कि एक दो नंबर वाले बच्चों को अंदर ले रहे थे, यानी कि रिजेक्ट नहीं कर रहे थे। तो भाई अब मैं आपको बता दूं इस बार बहुत ही हार्ड बच्चों के साथ कानून कर दिया गया कि किसी का एक नंबर कम हो या दो नंबर कम हो, हाइट में कमी हो या डॉक्यूमेंट में कोई कमी हो या चेस्ट में फुलाव ना हो, ठीक है, यानी कि वजन ना हो, तो सीधा बाहर करो, रिजेक्ट करो, इतनी भीड़ नहीं चाहिए। अब बाकी भाई देखो स्टाफ के ऊपर बात होती है, वो आपको रखता नहीं रखता है, जो क्लर्क होते हैं जो चेक करते हैं। तो बस यही जानकारी थी आज की वीडियो में, क्योंकि काफ़ी भाई हमसे पूछ रहे थे। और भाई अपना थोड़ा सा AMC सेंटर के ऊपर अभी थोड़ा सा धैर्य रखें, आपको बहुत जल्दी अपडेट मिल जाएगा कि आपको कब एक से पाँच नवंबर के बीच में कब आपको जाना, कौन-कौन से राज्य वाले कब जाएंगे, ठीक है, या टोकन के हिसाब से जाएंगे। तो आज की वीडियो में इतना ही, जय हिंद।